Three, two, one.
Birthday to you. Happy birthday.
Hi guys मुझे पता है जन्माष्टमी को गया काफ़ी टाइम हो गया है, पर मुझे एडिटिंग करने का टाइम ही नहीं मिल रहा था तो मैंने आज ये वीडियो को अपलोड किया है। I hope आपको ये ब्लॉग अच्छा लगेगा। और इस बीच मैं व्लॉग क्यों नहीं बना रही थी, उसका कारण मैं आपको बताती हूँ। मेरे हस्बैंड का हो गया था बहुत ही बुरा वाला एक्सीडेंट, जिसकी वजह से उनके सर के ऊपर चौदह स्टिचेस आए, जिसकी वजह से हम काफ़ी डिस्टर्ब हो चुके थे। घर का माहौल बहुत ही ज़्यादा ख़राब था और हॉस्पिटल घर यही सारा कुछ हो रहा था। तो इस सारी चीज़ों की वजह से मैं जो हूँ ब्लॉगिंग नहीं कर पा रही थी। बट आज दोबारा से एक शुभ चीज़ स्टार्ट हुआ था। आज था कृष्ण जन्माष्टमी, तो मैंने सोचा कि चलो फिर से करते हैं ब्लॉगिंग स्टार्ट। और यहाँ पे गुन्नू जो है बहुत ही अच्छे से जो है कान्हा को अपना सजाई है। और ये पर्पल वाला जो ड्रेस है ना मैंने लाया, और ये हमारा प्यारा क्यूटू ये भी ध्यान से देख रहा था इस क्यूटू से भगवान को। और यहाँ पे रेडी हो चुके थे गोपाला, और यहाँ पे फुल ये है फाइनल लुक इनका। इसमें यहाँ पे बांसुरी माला वगैरह वो मैं फाइनल कर उनको लुक देने वाली थी, बट ये जो है नहलाना धुलाना एंड ड्रेस पहनाना ये अमायरा कर चुकी थी। और यहाँ पे मैं बना रही थी साबूदाने की दो चीज़ें, एक तो था साबूदाने का वड़ा और दूसरा खिचड़ी। तो यहाँ पे मैंने वड़ा के लिए आलू उबाल लिए थे और सो फाइनली यहाँ पे आधा भोग बन चुका है जो कि अमायरा चढ़ाने वाली थी। अमायरा मतलब मेरी बेटी। और यहाँ पे मैंने खिचड़ी भी बनाया था और ये मिक्स वाली सब्जी भी बनाई थी, ये भी हम भोग में लगाने वाले थे। और बहुत सारे फ्रूट्स, बहुत सारी चॉकलेट्स वगैरह दे के और यहाँ दही शक्कर देकर और फिर हमने खुद भी भोग खाया। यार मैं इतना टेस्टी माइंड ब्लोइंग वाला बनाती हूँ ना, ये सब मैं क्या ही बताऊँ, इतना टैलेंट।
खुद की तारीफ़ कहते हैं इसको।
खुद की तारीफ़ क्यों ना करूँ, मैंने बहुत अच्छा बनाया था। तो मैं आपको ये बताना चाहती हूँ कि लिटरली मैंने बहुत अच्छा बनाया था। देखो, सबसे पहले तो सेल्फ सेटिस्फेक्शन अगर आपको होता है ना तो अभी आप दूसरे को खुश कर सकते हो। और यहाँ पे मैं खा रही थी, मुझे तो बहुत सेटिस्फेक्शन मिला था, मुझे बहुत अच्छा लगा था। तो सबको अच्छा लगे ना लगे, पर मुझे तो बहुत अच्छा लगा। हुआ यूँ था कि मेरे हस्बैंड आ रहे थे रात को अपने इवेंट से तो वहाँ पर कोई बहुत ही गंदे तरीके से बाइक चलाते हुए मेरे हस्बैंड को ठोकते हुए निकल गया और उसने पलट के भी नहीं देखा कि वो आदमी के साथ क्या हुआ। और मेरे हस्बैंड मुझे फ़ोन करके बताया कि मेरे सर पे चौदह स्टिचेस आ रहे हैं और ऐसे ही वो अकेले गए। आज के डेट में इंसानियत नाम की कोई भी चीज़ नहीं बची है और ये है उसका परिणाम जो कि मेरे सर, मेरे हस्बैंड के सर पे चोटें, हाथ में इतनी चोट, पैर में इतनी चोट किसकी वजह से वो झेल रहे हैं वो आज तक ये भी नहीं जानते हैं। सो प्लीज़ यार दूसरों के लिए भी थोड़ी सी इंसानियत रखिए, है ना। और यहाँ पर जो है हमारे ये जो बदमाश है ना, छोटे से पॉपिंस, उसको कोई भी चीज़, दुनिया का कोई भी चीज़ जो इंसान खाते हैं ना, वो ये सोचता ही नहीं है कि मैं एक डॉगी हूँ। तो यहाँ पे ये ब्लॉग जो है समाप्त होती है।